उत्तर प्रदेश विधान सभाच चनाव के दूसरे चरण में 14 फरवरी को मतदान होना है दूसरे चरण के तहट मतदान से एक दिन पहले तक स्यासे दलों की और से उमिद्वारों के नाम का एलान के जाने का सिलसिला जारी है बहुजन समास पार्टी ने पार्टी के उमिद्वारों की एक और सूची चारी कर दी है इस सूची में स्तात्वे और अंतिम चरण के तहत जिन सीटों पर मतदान होना है उनके लिए उमिद्वारों के नाम है बसपा ने घाजिपुर जिले की जहूराबाद विधानसवा सीट से शादाव फातिमा को टिकट दिया है जहूरादबाद विधानसवा सीट से सुहेल दियू भारतिय समास पार्टी के रास्ट्रिय अध्यक्ष उम्प्रकाश राजभर विदायक है सुभासपा और समासवादी पार्टी इस दपें गड़ बंधन करके चिनावी मैदान में है शादाव फातिमा शिपाल सिंग यादो की प्रगती शील समासवादी पार्टी लूहिया में थी शिपाल यादो इस दपें खुद सपा के सिंबल पर चिनावरट रही है बसपा की ओर से जारी की गई 47 उम्मिदवारो की सूची में गाज़िपूर के अलावा आजमगड, मौ, जौनपूर, चंदौली, वारनसी और भदोही जिले की वधानसवा सीटों के लिए उम्मिदवारो की नाम है बसपा की इस सूची में मेरज़ापूर और सौनपदर जिले की वधानसवा सीटों के लिए उम्मिदवारो की नाम का भी ऐलान किया गया है शादाव फातिमा दो बार विधाइक रही है शादाव फातिमा दोहजर साथ में गाज़ेपूर सदर सीट से सपा के टिकट पर चुनाव जीत कर विधानसवा पहुंची थी शादाव फातिमा को 2012 में सपा ने जहूराबाद विधानसवा सीट से चुनावी मैदान में उथा रहा शादाव फातिमा ने तब सुभास पाध्यक्ष ओंप्रकाश राजबर को हराया भी था शादाव फातिमा अकिलेश यादो के नित्रत वाली सरकार में मंत्री भी रही लेकिन बाद में उन्हें मंत्री मंडल से हटा दिया गया था